नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine spiritual, आपके साथ मैं हूँ रीना। एस्ट्रोलॉजी और वास्तुशास्त्र में कई शुभ और अशुभ चीजों का जिक्र किया गया है। ये चीजें सकारात्मकता, नकारात्मकता, अमीरी गरीबी, दुख सुख का कारण बनती है। इसीलिए घर में वो चीजें होनी चाहिए जो शुभ हों, साथ ही उन्हें सही जगह पर भी रखना चाहिए। आज हम एक ऐसे फूलों व पौधे के बारे में आपको बताएंगे जिसे ज्योतिष और वास्तुशास्त्र में बेहद शुभ माना गया है। इस पौधे का संबंध धन की देवी मां लक्ष्मी से बताया गया है। इस पौधे को घर में लगाने से घर में खूब धन दौलत आती है। लेकिन कमाल की बात यह है कि ये पौधा तुलसी का नहीं है, लेबल की कनेर का पौधा है। kaner ke phool खूबसूरत होते हैं और माहौल में ताजगी भर देते हैं। घर में कनेर का पौधा लगाना बालकनी, आंगन की खूबसूरती को बढ़ा देता है, लेकिन खूबसूरती के अलावा कनेर का पौधा सकारात्मकता और धन भी देता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि कनेर का पौधा सही तरीके से घर में सही जगह पर लगाया जाए तो बहुत लाभ होता है। घर में कनेर का पौधा लगाने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है, माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और घर में हमेशा धन समृद्धि रहती है। कनेर का पौधा बालकनी में या घर की लॉन में लगा सकते हैं। इसे उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में लगाना बेहद शुभ माना जाता है। घर में कनेर का पौधा लगाने के साथ साथ हर शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए और उन्हें सफेद kaner ke phool अर्पित करें। ऐसा करने से करियर में तरक्की मिलती है, व्यापार में तेजी आती है, आय बढ़ती है, आर्थिक स्थिति बेहतर होती है। वहीं सुख और सौभाग्य पाने के लिए घर में पीला कनेर भी लगा सकते हैं। इससे पति पत्नी के रिश्ते भी बेहतर होते हैं और घर में खुशहाली आती है। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे आने वाले वीडियोस की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।